हेलो एवरीवान आज मैं आपके लिए एक बहुत यूजफिल वीडियो लेकर आई हूँ आज मैं आपको अलग लग तरीके के हैंगर दिखाने वाली हूँ और उनका यूजबी बताने वाली हूँ जिससे कि आप अपनी अलमारी में ज़्यादा से ज़्यादा जगह बना सके एक अपनी आलमारी को सुनदर बना सके अगर आपके घर में चोटे बच्चे हैं तो आप इस तरह के कर क्रेक्टर वाले हींगर भी ले सकते हैं जिस्में बच्छों के चोटी-चोटी ड्रेस से टंगी हुई बहुत ही सुनदर लगति आ और अलमारी भी सुनदर दिखती है और आप अपने बच्चों के फेवरेट क्रेक्टर के हेंगर ले सकते हैं तो इस तरह से मार्किट में कई तरह के हेंगर आते हैं तो इस तरह से अलमारी में आप अपने बच्चों के कपड़े क्रेक्टर वाले हेंगर में टांग सकते हैं ये है स्टील का हेंगर तो ये सिंपल हेंगर है और ये हर गर में मजूद होता है और ये काफी दूरेबल होता है ये मजबूत हेंगर होते हैं इन में भारी कपड़े टांगे जा सकते हैं ये भी स्टील का हेंगर है और ये काफी मजबूत हेंगर होता है और इसका हुक इस तर के हैंगर भी मार्कित में मिलते हैं mostly छोटे बच्चों की फ्रॉक्स टांगने के लिए ये काम में आते हैं और इसी तरह से प्लास्टिक के ये वाले हैं भी मिलते हैं तो इस तरह से नीचे एक हुख झाफ होता है तो इस हैंगर पर हम एक साथ 2 कपड़े टांग सकते हैं और इनमें काफी सारे कलर मिलते हैं तो अलमारी में ये भी बड़े सुन्दर दिखते हैं रंग भी रंगे नीचे वाले हुक में हम इस तरह से स्ट्रैप वाले कपड़े टांग सकते हैं फिर उपर से हम एक दूसरा कपड़ा भी टांग सकते हैं तो इस तरह से यह हेंगर बहुत ही अच्छे रहते हैं तो इसमें एक साथ दो कपड़े आ जाते हैं तो अपनी पूरी ड्रेस इस तरह से टांग सकते हैं तो कुछ इस तरह का हेंगर भी मार्किट में मिलता है तो ये टाई टांगने के काम आता है तो इसमें इस तरह से स्पेस बनी होती है तो यहाँ पर हम टाई टांग सकते हैं तो इस तरह से सारी टाई अच्छे से संभाली रहती है नहीं तो टाईयों को यही नहीं समझ आता की कैसे रखें अगर इस तरह का हेंगर है घर में तो फिर सारी टाईयां एक हेंगर में ही आ जाती है और देखने में भी सुंदर लगती है और टाई हेंगर को हम अपनी अलमार प्लास्टिक का हेंगर है और इस तरह से कलिप लगा होता है और ये mostly साड़ी या शॉल वगरा टांगने के काम आता है इसमें साड़ी या शॉल टांगने से जो दूसरे हैंगरों में हम टांगते हैं तो उसमें लाइन सी बन जाती है इस हैंगर में टांगने से ये problem solve हो जाती है और लाइन नहीं बनती तो इस तरह के हेंगर में हम साड़ी ये शॉल वगएरा टांग सकते हैं इसी तरह के हेंगर स्टील में भी मिलते हैं और इस तरह से वुडन के हेंगर भी मिलते हैं और इस हेंगर की खासित ये होती है कि जहां पर हम कपड़ा टांगते हैं तो वहां से भी यह rotate होती है जिसकी वज़ा से जब हम hanger से कपड़ा उतारते हैं तो वह बहुत ही असानी से निकल जाता है फस्ता नहीं और कुछ ही इस तरह का wooden hanger भी market में मिलता है जिसमें हम दो कपड़े एक साथ टांग सकते हैं तो इस तरह से hanger के ऊपर जो कट लगा है हम इस तरह के strap वाले कपड़े उस पर टांग सकते हैं तो ये भी बहुत ही useful hanger रहते हैं और ये hook वाला hanger है इस पर काफी सारे hook बने हुए हैं और यहाँ पर हम belt टांग सकते हैं तो ये belt hanger है तो कुछ इस तरह से सारी बेल्ट हम इस तरह से टांग सकते हैं और भी मार्किट में कई तरह के बेल्ट हैंगर मिलते हैं ये भी एक बेल्ट हैंगर है और इसमें हम कुछ इस तरह से बेल्ट टांग सकते हैं और अपनी अलमारी को और्गिनाईज कर सकते हैं और इस तरह के हेंगर भी मार्किट में अवेलेबल है इस तरह के हेंगर पर हम कई कपड़े एक साथ टांग सकते हैं और इस हेंगर में दोनों साइट पर हुक बने हुए है तो यह बहुत ही यूसफुल हेंगर रहता है और अभी मैं इस हेंगर पर आपको कपड़े टांग कर दिखाती हूँ अगर आपके घर में कपड़ों के अलमारियां कम है तो यह हेंगर बहुत ही यूसफुल है या फिर आप होस्टल बगएरा में रहते हैं तो यह बहुत ही स्पेस कम गेरता है और इसमें ज़्यादा से कुछ भी टांग सकते हैं क्योंकि इसके दोनों तरफ इस तरह से हूप बने हुए है तो यह काफि यूसफुल हैंगर है और इसी तरह से हम कोड़े भी टांग सकते हैं लेगिंग टांग सकते हैं और यह कोई कोस्ट़़ी भी नहीं है यह दो का सेट मैंने 100 Rs.000 मे लिया है औ ये बिग बजार में इजली मिल जाता है और ये ओनलाइन भी अवेलेबल है लेकिन ये बिग बजार में ज्यादा सस्ता है मैंने चार कपड़ों वाला हेंगर लिया है और इसमें पांच वाला भी मिलता है तीन वाला भी मिलता है और बहुत सारे कलर भी आते हैं और इस तरह के हैंगर भी मार्केट में मिल जाते हैं इसमें बहुत सारे हुक्स लगे हूए है यह मल्टी परपस हैंगर है और यह भी कोई कोशली नहीं है यह सिरफ 39 रूपिस का यह भी मैंने बिग बजार से ही लिया है तो इस पर आप अपनी जूलरी भी टांग सकते हैं टा और प्लास्टिक के इस तरह के हेंगर भी मार्किट में मिलते हैं जो साइड से इस तरह से मोटाई वाले होते हैं और यह मोस्ली कोट टांगने के लिए काम में आता है और इसका हुक भी रोटेट होता है इस तरह के हेंगर पर कोट ब्लेजर या फिर कोई भी आपकी जो जैकेट है जिसमें शोल्डर में पैड्स लगे होते हैं तो वो इस हेंगर पर डांगने से शेप सही रहती है और एक इस तरह के हेंगर भी मिलते हैं इसे सकाफ होल्डर भी बोलते हैं तो यह हम घर पर भी बना सकते हैं, इसमें स्काफ बहुत ही अच्छे से रहते हैं, तो इस तरह अलग लग तरह के स्काफ होल्डर मिल जाते हैं, तो इन में स्काफ बहुत ही अच्छे से से रहते हैं, तो हम एसानी से दिखते भी हैं, और ये वाला हेंगर भी बहुत ही यूजफुल है इसमें हम एक साथ आठ से नो कपड़े हेंगर में डालकर टांग सकते हैं तो कुछ ही इस तरह से इसमें हम कपड़े टांग सकते हैं इस तरह से हम अलग अलग तरीके के हेंगर लेकर अपनी अलमारी को भी सुंदर बना सकते हैं और साथ ही कपड़ों को भी अच्छे तरीके से रख सकते हैं तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो यूसफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब भी करें तो मिलती हूँ आपसे एक और नए यूसफुल वीडियो के साथ बहुत ही जल्दी थैंक्यू वाचिंग मैं वीडियो